हलो फ्रेंड्स मेरे वीडियो देखते रहने के लिए मेरे चैनल पर यहां पर सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें उसके बाद यह जो बैल बटन देखते हैं आप इस पर क्लिक करें फिर यहां क्लिक करके इसको सेफ कर दें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे मेर नए वीडियो देखते रहने के लिए थैंक यू हो माय दियर फ्रेंड्स और स्टूरेंट्स वेल्कम बैक फिर से एक वीडियो बना रहा हूं आपके लिए और यहां हम बात करेंगे कटना जैसा मैंने आपको पहले बताया मुझे हमेशा टॉपिक्स मिल जाते हैं मेरे स्टूरेंट्स एक वीडियो बनाऊ तो यह मुझे किसी स्टूरेंट ने पूछा था कि कटना जैसे फॉन का कट जाना या जेव कट जाना या उंगली कट जाना तो इसको हम कैसे बनाएंगे तो देखिए यहां पे हम बात करते हैं चलिए पहले जैसे कटना तो मैंने का मेरी बात करते करते फोन कट गया था या आप से बात करते समय मेरा फोन कट गया था तो चाहें तो पहले इसको हिंदी में लेखते हैं आप से बात करते करते फोन कट गया था ठीक है तो यह है जैसे आप से बात करते करते फोन कट गया था तो फोन कट जाना यहां पर होता है डिसकनेक्ट हो जाना था ना तो हम इसको ऐसे बना सकते हैं इसको इंग्लिश में करते हैं तो फोन वाज डिसकनेक्टेड वाइल टॉकिंग तुई यू तो यह इस तरीके से बनाएगा यहां फोन के कट जाने के लिए हम डिसकनेक्ट यूज करते हैं ठीक है अब हम दूसरा अगर हम बोले जेव कट जाना जैसे बस में मेरी जेव कट गई ठीक है तो पहले इसको हिंदी में लिख लेते हैं बस में मेरी जेव कट गई ठीक है अब इसको तो देखिए जेव कटना होता है पिक ना तो पिक को थाड़ सेकंड थाड़ फॉर्म यूज करेंगे पिक तो माय इसको इंग्लिश में लेंगे यहां पर तो माय तो यहां पर जैसे बस में मेरी जेव कट गई है ना तो माय आखेट वास पिक्ट इन बस यह हम बोल लाएंगे इसमें ठीक है तो फोन कट गया जेव कट गई उंगली कट गई ठीक है तो मेरी मेरी उंगली कट गई तो इसको इंगली में लेते हैं कि आई गाट मैं फिंगर कट आई गाट माय फिंगर कट ठीक है तो यह इस तरीके से आप कटना को यूज कर सकते हूं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज आपको शब्सक्राइ झाल झाल